हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? या देवी सर्वभूतेषु माँ कालरात्रि रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। बोले महाकाली कालरात्रि दुर्गा चंडी की जय। महाकाली माँ जिसे बचावे उस पर कभी कष्ट ना आवे। तू भी भक्त प्रेम से कह ले कालरात्रि माँ तेरी जय जय, कालरात्रि माँ तेरी जय जय। दोस्तों, देखते देखते चैत्र माह के नवरात्रों की महासप्तमी आ गई और चैत्र नवरात्र के अंतर्गत सप्तम दुर्गा कालरात्रि का पूजन किया जाएगा। शब्द कालरात्रि का अर्थ है काल की रात्रि यानी मृत्यु का अंत, और देवी का वर्ण काजल के समान घने अंधकार की तरह बिल्कुल काला है। माँ के इस रूप को शुंभकरी काली, महाकाली, भद्रकाली, भैरवी, मृत्यु रूडानी, रुद्रानी, चामुंडा, चंडी और दुर्गा कहा जाता है। माँ पार्वती का सबसे विध्वंसक और आक्रामक रूप माना जाता है महाकाली का। और काल को हम हिंदी में क्या कहते हैं? मृत्यु को भी संदर्भित करता है। रात्रि रात या अंधकार या अज्ञानता को संदर्भित करता है। इसलिए माँ काल रात्रि की उपासना अंधकार की मृत्यु लाती है जो अज्ञानता को समाप्त करती है। देवी अपने भक्तों को सदैव शुभ फल प्रदान करती है, इसलिए इन्हें शुभंकरी भी कहा गया है। त्रिनेत्री देवी के शरीर से बिजली की भांति किरणें निकलती रहती हैं। कंठ में विद्युत की माला लिए देवी के बिखरे केश हवा में लहराते डर पैदा करते हैं और चतुर्भुजी देवी गर्दभ पर सवार है और अपनी ऊपरी दाई भुजा से भक्तों को वरदान देती है। निचली दाईं भुजा से अभय आशीर्वाद देती है। बाईं भुजा में क्रमशः तलवार और खड़ग धारण किए है और देवी कालरात्रि का अत्यंत भयंकर स्वरूप मात्र पापियों के नाश हेतु है और कालरात्रि ही महामाया और श्रीहरि की योग निद्रा है। कालरात्रि ने ही सृष्टि को एक दूसरे से जोड़ रखा है। इनकी उपासना करने से ब्रह्मांड की सारी सिद्धियों के दरवाजे खुलने लगते हैं। तमाम आसुरी शक्तियां इनके नाम के उच्चारण से ही भयभीत होकर दूर भागने लगती है। इसलिए दानव हो, दैत्य हो, राक्षस हो, भूत प्रेत हो, इनके स्मरण से भाग जाते हैं। ये ग्रह बाधाओं को भी दूर करती है। अग्नि, जल, जंतु, शत्रु, रात्रि सभी भय दूर होते हैं। इंसान भय मुक्त हो जाता है। माँ का प्राकट्य शुंभ और निशुंभ के वध के लिए ही हुआ है और राक्षसों ने माता पार्वती को कैलाश पर्वत से लाने के लिए अपने अनुयायियों को भेजा था, जिनका वध करने के लिए ही माँ पार्वती ने अपने तेज से कालरात्रि का अवतार लिया। उनका तेज इतना अधिक था कि कालरात्रि का रूप काला पड़ गया, जिसके बाद उन्होंने सभी राक्षसों का संहार किया और इनमें रक्त बीज एक ऐसा राक्षस था जिसके खून की बूंद जमीन पर पड़ते ही अनेक दानव जन्म हो जाते थे। उनका वध करने के लिए माँ कालरात्रि ने अपने कई रूपों को प्रकट किया और इसके बाद वध करते हुए उनका खून पीती गई और अंत में उन्होंने शुंभ और राक्षसों का भी विनाश कर दिया। तो बोलिए अम्बे मात की जय, काली मैया की जय। और दुर्गा माँ का यह सातवां स्वरूप देवी कालरात्रि शनि ग्रह पर भी अपना आधिपत्य रह, रखती हैं। और काल पुरुष सिद्धांत के अनुसार कुंडली में शनि ग्रह का संबंध दशम और एकादश भाव से होता है। इसलिए देवी की साधना का संबंध आपके कर्म क्षेत्र, आपके प्रोफेशन, आपके पिता, आपकी आय, आपकी लाभ, आपकी नौकरी से होता है। इनकी देवी की दिशा पश्चिम दिशा मानी गई है और कालरात्रि की साधना उन लोगों के लिए सर्वश्रेष्ठ है जिनकी आजीविका का साधन कंस्ट्रक्शन से है, मैकेनिकल है, इंजीनियरिंग है, हार्डवेयर है, पशुपालन है। इनकी साधना से ग्रह बाधाएं शांत होती है, पदोन्नति मिलती है, धन लाभ होता है। तो माता रानी को कैसे मनाएंगे? अगर आपने घर पे स्थापना की है, ऑलरेडी माँ की चौकी लगा रखी, तो वहीं बैठकर माँ कालरात्रि के मंत्रों का जाप करें और नहीं तो घर की पश्चिम दिशा में पश्चिम मुखी होकर नीला वस्त्र बिछाकर देवी कालरात्रि के चित्र की स्थापना कर विधिवत पूजन करें। माँ को लाल पुष्प चढ़ाएं, स्टील के दिए में तिल के तेल का दीपक करें, नहीं हो तो माटी का दीपक यूज़ करें और घी से भी दीपक जला सकते हैं। इस दिन विशेष रूप से लोबान के उपाय करने चाहिए और लोबान की धूप करनी चाहिए। कुछ लोग कहते हैं घर पे लोबान हिंदू में नहीं जलाते, बहुत बड़ी मिथ्या बात है, इसको ना माने। और काजल से तिलक करें, नीले पुष्प चढ़ाएं, रेवड़ियों का भोग लगाएं। गुड़ का आज के दिन विशेष रूप से गुड़ का भोग लगाया जाता है और दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। माँ कालरात्रि की स्तुति और मंत्रों का जाप करें, उपाय भी करें। उपाय भी बताऊंगी क्योंकि जीवन में हर इंसान चाहता है घर में सुख शांति समृद्धि का वास हो, घर में जो बुरी शक्तियां हैं, नकारात्मक ऊर्जाएं हैं, उनसे बचाव हो और हर कोई चाहता है कि माता रानी जल्दी से हमसे अट्रैक्ट हो जाएं, क्योंकि इतने लोग पूजा कर रहे हैं उसमें आप स्पेशल कैसे आउटस्टैंडिंग खड़े होंगे। तो विशेष उपाय तो करना है, तो करने के लिए क्या करना है, लोबान मंगवा लीजिए, घर पे है तो अच्छी बात, नहीं तो आज मंगवा के रख लीजिए और कल पूजा करेंगे तो एक कटोरी में लोबान खूब सारी रख लीजिए। इसके बाद काले हकीक की माला से अभिमंत्रित माला होनी चाहिए काले हकीक की, और नहीं है तो काली उड़द के 108 दाने ले लीजिए, उससे ओम काल रात्रि दिव्यै नमः, ओम देवी काल रात्रि नमः, इन मंत्रों का जाप कीजिए। माँ की स्तुति करें। या देवी सर्वभूतेषु माँ कालरात्रि रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। और स्तोत्र पढ़े, हिम कालरात्रि श्रीम कराली च क्लीम कल्याणी कलावती कालमाता कली दर्पग्नि कम दीश कुपान्विता काम बीज जपांदा काम बीज स्वरूपनी कुमतिघ्नि कुली नर्ति नाशिनी कुलकामिनी क्लीम ह्रीम श्रीम मंत्रवर्णेन कालकंटक घातिनी कृपा मयि कृपा धारा कृपा पारा कृपा गमा। ओम क्लीं मे हृदयं पातु पादो श्री कालरात्रि ललाटे सततं पातु तुष्ट गृह निवारणी रसनाम पातु कौमारी भैरवी चक्षुषोर्भमा कटो पृष्ठे महेशानी कर्णा शंकर भावनी वर्जितानि तु स्थानाभि यानी च कवचेन ही तानि सर्वाणि में देवी सततम पातु स्तंभिनी। इस प्रकार माँ के कवच का पाठ करें, माँ की आरती करें। कालरात्रि जय जय महाकाली, काल के मुख से बचाने वाली, दुष्ट संहारक नाम तुम्हारा, महाचंडी तेरा अवतारा। मैंने पूरी डिस्क्रिप्शन में आपको आरती दे दूंगी, सारी आरती आप गा सकते हैं। क्षमा प्रार्थना करें, न मंत्रम नो यंत्रम गा सकते हैं, हाथ जोड़ के क्षमा मांग लीजिए। और ज़्यादा से ज़्यादा माँ कालरात्रि के सिद्ध मंत्र ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम कालरात्रि दिव्यै नमः, इस मंत्र को आप जोड़ करके कोई भी संपुट पाठ मनोकामना अनुसार कर सकते हैं। पूजा के उपरांत गुड़ का जो भोग आपने लगाया, कटोरी में गुड़ तो रखना है सबके लिए, तो गुड़ आप खूब सारा रख लीजिए माँ को भोग के लिए। और लास्ट में गुड़ का वितरण करना चाहिए प्रसाद के रूप में, आपको भी स्वयं खाना चाहिए। और पूरे घर में इसके बाद लोबाण का धुआं घुमाइए, फिर जलती हुई लोबाण को गेट के बाहर रख दीजिए। आप देखेंगे आपके घर की जितनी नकारात्मक ऊर्जाएं हैं वो सब खत्म होकर सकारात्मक ऊर्जाओं का वास होगा। आपके घर में कलेश होता है, लड़ाई झगड़े होते, अशांति का माहौल बना रहता है और लो, लोग कुछ ना कुछ ऊटपटांग हरकतें करते रहते हैं, पागलों जैसी हरकतें करते हैं, पड़े रहते हैं आलसियों की तरह, खाते पीते नहीं हैं, सोते नहीं हैं, गंदगी में पड़े हुए हैं। तो ऐसे लोगों के लिए आपको घर में लोबाण का धुआं ज़रूर करना चाहिए। एक दूसरे के साथ अगर बातचीत नहीं करते, बैठते नहीं हैं, तो आपको लोबान का धुआं अवश्य कीजिए। सदस्यों के बीच प्रेम बढ़ेगा, घर में शांति का माहौल बढ़ा रहेगा, मन शांत होगा। और घर में अगर वास्तु दोष की वजह से ये सब हो रहा है तो भी वास्तु दोष भी कम हो जाएगा। आप चाहें तो रेगुलर भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। रोज़ शाम को लोबान, सरसों और गूगल को घी में मिला के रख लीजिए और रोज़ एक कंडा गोबर का जला लीजिए और कंडे के माध्यम से इस मिश्रण को जलाकर घर में धुआं करें। अगर घर के लोगों में लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, धुएं से कलेश हो जाता है, तो आपको ऐसा नहीं करना है। आजकल इलेक्ट्रिक डिस्पेंसर्स आते हैं, आप उस पर भी रख करके लोबान घर में जला सकते हैं। और ऐसा लगातार आप महाकाल रात्रि के दिन से शुरू करके अगले 27 दिन रोज कीजिए। 27 दिनों तक आप देखेंगे रोज करेंगे, नकारात्मक शक्तियाँ घर से दूर हो जाएगी। एक स्पेशल धुनी भी बता रही हूँ आज काल रात्रि पे, गिफ्ट समझ लीजिए, इसको ज़िंदगी भर याद रखें। नीम के पत्ते आप ले सकते हैं, सुखा के रख सकते हैं, उसका पाउडर चूर्ण बना लीजिए बाद में, या फिर ऐसे ही फ्रेश नीम के पत्ते, लोबान, केसर, जावित्री, गूगल और कपूर, सब चीज़ें एक डब्बे में मिला के रख लीजिए। अगर आपके घर में स्वास्थ्य समस्याएं हैं, बीमारियों ने डेरा बना रखा है, लोग बिल्कुल लगता है जैसे किसी ने बंधन कर दिया है, तो आपको ये जो मैंने धूप बताई है इसको आप आज के दिन तो कीजिए ही, माँ कालरात्रि के दिन, और अगले 3 दिन नवरात्र में सप्तमी, अष्टमी, नवमी, ये 3 दिन तो आपको ये उपाय करना ही है। इसके बाद भी आप चाहें तो 27 रात्रि कीजिए। आप देखेंगे आपके घर में जितनी नकारात्मक शक्तियां हैं वो दूर हो जाएंगी। आप चाहें तो इसमें लौंग इलायची भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन लोबाण ज़रूर होना चाहिए।
और घर में समृद्धि नहीं आ रही है, परिवार के लोगों को समाज में अपमान झेलना पड़ रहा है, तो भी आप रोज़ घर में कंडे पर ये मिक्सचर बनाकर धुनी दिखाइए पूरे घर में, घर के बाहर, घर के चारों तरफ। जैसे आप फ्लैट में भी रहते हैं तो घर के बाहर धुनी को ले जाइए, फ्लैट की जितनी बाउंड्री है, दीवार है, उसके चारों तरफ इसको घुमा दीजिए। आप देखेंगे जल्दी ही समस्या से छुटकारा मिलेगा। अगर नौकरी में तरक्की आदि नहीं मिल रही है, काम में, बिजनेस में, दुकान है नहीं चल रही है, तो भी आप देखें जब आप खाली हो, जिस समय कोई ना हो उस समय आप गोबर के कंडे जला करके लोबान, गुड़ और घी ये डाल करके धुआं कर सकते हैं। इससे जो भी आपका वर्क प्लेस है, चाहे वो फैक्ट्री हो, चाहे दुकान हो, चाहे कोई ऑफिस हो, वहाँ पे नकारात्मक ऊर्जाएं दूर होती है और जीवन में तरक्की के उपाय बनने लगते हैं। अगर गोबर के कंडे जलाना अगर गोबर के कंडे जलाना पॉसिबल ना हो और तो आप एयर डिस्पेंसर लगा लीजिए या फिर कपूर के साथ पुड़िया बना करके भी जला सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी आर्थिक स्थिति और मजबूत हो जाए, अभी बहुत ख़राब है, तो आप आज के दिन क्या कर सकते हैं, गोबर के कंडे से गोबर के कंडे जलाकर उस पर आप लोबान और थोड़ी सी लोबान को क्रश करके आप धुनी में जो हवन सामग्री होती है उसमें मिला लीजिए और एक सौ आठ आहुति और एक सौ आठ आहुति आपको ओम एम रिम क्लिम चामुंडाई विच्चे, ओम एम रिम क्लिम चामुंडाई विच्चे इसकी दे सकते हैं। साथ में आप चाहें तो थोड़ी सी आप चाहें तो थोड़ी सी काली मिर्च, काले तिल, पीली सरसों ये भी इसमें मिला सकते हैं। इससे भी माता रानी का आशीर्वाद मिलता है, घर में धन धान्य की कमी नहीं होती, आकस्मिक दुर्घटनाओं से बचाव होता है और परिवार के सदस्यों का जीवन सुरक्षित रहता है। दोस्तों, आप चाहें तो थोड़ी सी केसर, जावित्री और लोबान मिला लीजिए और सुबह शाम लगातार आप कम से कम ये तीन दिन तो ये उपाय कीजिए, आपके घर में पैसों की जो दिक्कत आ रही है कम से कम वो दूर हो जाएगी। कई बार क्या होता है, लोगों को आपसे जलन होती है और जलन के भावना से वो आपके बारे में झूठ सच ऊट पटांग कहते हैं, आपको नुकसान पहुंचाते हैं, आपकी चीज़ों को आपसे छीनने की कोशिश करते हैं। आप कहीं भी जाएं आपसे पहले आपकी बदनामी वहां पहुंचा देते हैं। तो ऐसे लोग कई बार तंत्र मंत्र का सहारा भी लेते हैं आपको नुकसान पहुंचाने के लिए, अपने घटियापन को आप तक पहुंचाने के लिए। तो ऐसे में आप परेशान तो होते हैं, तो उससे बचाव के लिए आपको क्या करना है, महाकाल रात्रि से ज़्यादा अच्छा कोई दिन नहीं है। आपको बुरी इस बुरी बला को टालने के लिए आपको जावित्री ले लीजिए और केसर ले लीजिए और लोबान ले लीजिए और गूगल ले लीजिए, चारों चीज़ मिला करके आपको घर में धुनी दिखानी चाहिए। और कम से कम ये चार दिन तो आपको महाकाल रात्रि के दिन से शुरू करके सप्तमी, अष्टमी, नवमी और दशमी तिथि तक आपको ये करना है, और नहीं तो आप चाहें तो इक्कीस दिन तक लगातार भी कर सकते हैं।
दोस्तों ये तो हुए लोबान के उपाय। इसके अलावा आप चाहें तो सिक्के सिक्के से भी उपाय कर सकते हैं। ग्यारह सिक्के ले लीजिए, कोई भी एक रुपए के, दो रुपए के, पाँच के, दस के, जो आपकी इच्छा हो, जो सामर्थ्य हो, और इसको माँ कालरात्रि के सामने रख करके आप पूजा कर लीजिए और ओम महाकालरात्रि नमः इस मंत्र का जाप कर लीजिए। और इसके बाद इस सिक्के को उठा करके अपनी तिजोरी में एक लाल कपड़े में बांध के रख सकते हैं। अगर आपके पास हत्ता जोड़ी आदि है तो आज के दिन इसका पूजन अगले तीन दिन हत्ता जोड़ी, सियार, सिंघी, मृग कस्तूरी, दक्षिणावर्ती शंख, आपके पास जो भी है तीन दिन तक लगातार उसका आपको पूजन अवश्य करना है। हत्ता जोड़ी जो अभी नवरात्र में सिद्ध भी की जा रही है, आप चाहें तो उसे भी मंगा के अपने साथ रख सकते हैं। सियार सिंघी को अपने घर पे तिजोरी में नौ दिनों में सिद्ध करके स्थापित कीजिए, आप देखिए कैसा कमाल आपके जीवन में होता है। और आप चाहें तो अगर नज़र घर के लोगों पे ज़्यादा है तो काली मिर्च के अगर उपाय नहीं कर सकते लोबान आदि के, तो काली मिर्च जो साबुत वाली होती है, बारह काली मिर्च ले लीजिए और उसको घर के सभी सदस्यों के ऊपर से उवार करके आठ बार उल्टी दिशा में आप इन काली मिर्च को सबके ऊपर से अलग अलग काली मिर्च लेनी है, बारह बारह दान, दानों की पुड़िया बना लीजिए, उसको उबार के और फिर सब एक साथ करके आप इसे कपूर के साथ या गोबर के कंडों पर गेट के बाहर जलाएंगे। घर के बाहर जगह नहीं है, बालकनी में जला सकते हैं। और दोस्तों खास तौर से माँ दुर्गा की पूजा में लौ लौ बाण का उपयोग ज़रूर किया जाता है, ये किस्मत के द्वार खोलता है। इसके अलावा लोबान जलाने से घर से हर तरह की नकारात्मक शक्तियाँ दूर होती है। इसके अलावा इसका तंत्र मंत्र में भी इस्तेमाल होता है, इसलिए कुछ लोग अपने मनगढ़ंत कहानी बनाते हैं कि घर में लोबान नहीं जलाना चाहिए। बिल्कुल जलाना चाहिए। नवरात्र में नकारात्मक शक्तियां अधिक उग्र रहती है, इसे में लोबान के धुएं से आप अपने घर के वातावरण को शुद्ध कर सकते हैं। घर में जो भी नकारात्मक शक्तियों के क्रूर प्रभाव ऑलरेडी पड़े हुए हैं वो दूर होते हैं, धन धान्य में वृद्धि होती है, परिवार में इससे सुख शांति आती है, आपके जीवन की समस्त समस्याओं से आपको छुटकारा मिलता है। दोस्तों ये सिर्फ ऐसे ही नहीं है, आयुर्वेद में भी इसके फ़ायदे हैं। इसका धुआं विशेष रूप से लिया जाता है। कभी ट्राई कीजिए लोबान का धुआं, जिसको आर्थराइटिस है, जिन लोगों को गले से सांस से संबंधित रोग है, उन लोगों के लिए तो ये रामबाण होता है। इसके बारे में कभी विस्तार पूर्वक बताऊंगी, अभी ट्राई ना कीजिए ये स्टंट। तो सभी लोग कम से कम इतना कीजिए। माँ कालरात्रि का दिन है, नवरात्र की सातवीं महारात्रि है, तो सभी को अपने घर से नकारात्मक ऊर्जाओं को अब बाहर कर देना है, बिल्कुल बाहर कर देना है, ताकि अगले दो दिन हम माँ गौरी, महागौरी और सिद्धिदात्री का आवाहन करेंगे, अपने घर में शुद्धता लेकर के आएंगे। आखिरी ब्लैक एनर्जी जो आपके घर में, वो आज के दिन आपके घर से बाहर हो जाने वाली है। सो कर लीजिए उपाय दोस्तों, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे, माता रानी आप सभी की रक्षा करे, इसी सच्ची मनोकामना के साथ आज के लिए इतना ही। और अकेले नहीं सुनना है दोस्तों, माँ का ध्यान है, माँ की आ, माँ की कृपा है, इसको सभी लोगों से थोड़े थोड़े बांटते रहा करें, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सा उपाय कब किसकी लाइफ बदल दे। So love you all friends, take care. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की जयकारा, शेरा वाली दा बोल सांचे दरबार की जय।